ओम्च्यांती कार्म तो मनुस प्रती पल कर रहा है तन्तो जो मनुस अना सक्त भाव से कर्म करता है जो मनुस विटैच्छो कर कर्म करता है जो मनुस आत्मिक स्वरूप में और आत्मिक भाव में इस्थित रहकर कर्म करता है वो सच्मच्चे कलो के प्रस्न है, मनुस है, और उसमें भी जो मनुस योग-योग ठोकर कर्म करे, उसमें तो ये सारी क्वालिटी स्वते ही आ जाती है, योग-योग ठोकर कर्म करना एक कला है, सिर्मत भगवत कीता में भी कहा है, हे अर्जुन, तु अपनी बुद्धी को मेरे स्वरूप पर इस्थिर रखते हुए कर्म कर्व, यही वास्तों में कर्म योग है, बाबा ने इसको हमें बहुत सहज बना कर दिया है, बिन्विन अभ्यार करने सिखा दिये हैं, ताकि कर्म य योग इसको समझते हैं कि हम कर्म करते हैं, अच्छे कर्म करें, बड़े कर्म करें, दुनिया में भी कहते हैं यह व्यक्ति कर्म योगी है, लेकिन जब तक योग युक्त नहीं हैं, तब तक कोई भी मनुस कर्म योगी नहीं हो सकता, यदि हम कर्म योगी नहीं हैं, तो हर कर का गेहरा और बूरा और निगेकिव इफेक्ट हमारे उपर पड़ेगा हर कर्म हमें बांद एगा और हम करमाती तवस्थागियों नहीं जा सकेंगे लेकिन यदि हम योग युक्तो कर्म करते हैं तो हर कर्म हमें एनर्जी देता है, हर कर्म बहुत बड़ा पुन्य बन जाता है, हर कर्म हमारे लिए जैसे संसार में प्रेणा देने वाला हो जाता है और जब हम योग युक्तो कर कर्म करते हैं, हर्थात हम ये महसूस करते हैं, कि बाबा हमारे साथ है, तो उसकी शक्तियां हमसे जुड़ जाती हैं, डबल फोर्स कारिये करता है, डबल फोर्स क्या गए हैं, हमारी शक्ति और बाबा की शक्ति दोनों कंबाइंड हो जाती हैं, और बहुत जल्बी कारिये पूर्ण हो जाते हैं, इसलिए सहज भाव से कर्म करना सीखें, कर्म योगी वही बन सकते हैं, जो कर्म कॉंसियस नहों, जो टाइम कॉंसियस नहों, टाइम पे कर्म करना अच्छी बात है, लेकिन टाइम कॉंसियस हो जाना, बार बार घड़ी देख दूसरों को भी फटकारते रहना ठाइम पर करो जल्दी करो यह कर्म कॉंशियस्नेस टेंशन पैदा करती है और कर्म कॉंशियस होने से मनुस सब कुछ भूल जाता है याद्पी कर्म में पूरी तरह से तलीनता होना भी परामावशक है, लेकिन इतनी तलीनता नहीं के हम बाबा कोरी भूल जाएं, सब कुछ भूल जाएं, तो आईए सहज भाव से कर्म करने की प्रैक्टिस करें, हम अपने कर्मों को एंजोय करें, कर्म ऐसे करें मानो डांस कर रहे हूं, आनंदलें कर्मों का एसी मेंटलिटी हम बनाते चलें अपनी के हमें अपने कर्म बहुत आनंद पूरवक बहुत प्रसंथा पूरवक करने हैं, तो कर्म में क्या-किा हम अभ्यास करें? मैं आत्मा किस्ते में बैठ कर इस से कर्म करा रही हूँ, मैं कराने वाली हूँ दूसरा, बाबा की सक्तियां मेरे साथ जुड़ी हुई हैं बाबा मेरे साथ है, इसको जरा बार बार याद करते रहें इस्टुडेंस भी अदियाप हैं, तो बार बार याद करते रहें, बावा मेरे साथ है, किसी कर्म में स्वमान के अच्छे-च्छे अभ्यास करें, मैं गुरवज हूँ, मैं इस्ट देव देवी हूँ, मैं जहान का नूर हूँ, मैं कल्क वर्क्स की जड़े हूँ, स्वमान च परिस्थिर है, और यहां हम कर्म कर रहे हैं, यह सब नहीं कर पाएंगे, जिनको बहुत अच्छा अभ्यास है, वो यह अभ्यास करें, और कभी अभ्यास करें, बावा की किर्णे मुझ पर पड़ रही हैं, तो कभी अभ्यास करें, मैं फरिस्ता कारिये कर रहा हूँ, इस त आरा दिन, हम ये स्वमान अभ्यास करें, मैं जहान का नूर हूँ, मैं इस जहान की सोभा हूँ, मेरा इस अंसार में उपस्तित होना ही बहुत महत्वून है, और साथ में अभ्यास करें, बावा की केने निरंतर मुझ पर पड रही है, शक्तियों का फाउंटेन मुझ पर उतर रहा है, ओम शंदी